हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ Makar Sankranti Special til और गुड़ के बहुत ही स्वादिष्ट लड्डू की रेसिपी लेकर आई हूँ। एकदम परफेक्ट माप के साथ एकदम परफेक्ट गोल गोल लड्डू बनकर तैयार होंगे। बिल्कुल भी चपटे लड्डू नहीं बनेंगे और ना ही ज़्यादा हार्ड लड्डू बनेंगे। परफेक्ट एकदम क्रंची सॉफ्ट लड्डू बनकर तैयार होंगे। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगी ये खाने में। तो चलिए बिना देर के रेसिपी शुरू करते हैं। तो यहाँ पर til ke laddu बनाने के लिए सबसे पहले आपको गैस ऑन कर कोई कढ़ाई या पैन ले लेना है। इसमें हमें डालना है सफ़ेद तिल। तो यहाँ पर हमने ये सफ़ेद तिल लिया है क्योंकि til ke laddu के लिए सफ़ेद तिल का इस्तेमाल होती है। तो यहाँ पर मैं कप से डेढ़ cup सफ़ेद तिल ले रही हूँ और इसको हम धीमी आंच पे भुनेंगे इस तरीके से उलट पुलट करते हुए, जब तक कि तिल जो है फूल कर इसका कलर जो हल्का सा चेंज ना हो जाए, ये हल्का सुनहरा ना दिखने लगे। तो देखिए इसी प्रकार से हम इसे उलट पुलट कर भून लेंगे और देख सकते हैं हमारा तिल अच्छे से फूल गई है और तिल का जो कलर है आपको वो भी चेंज दिख रहा होगा, तिल भी हल्का सुनहरा हो चुकी है। तो बस यहाँ पर हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे, इससे ज़्यादा हम नहीं भुनेंगे, नहीं तो तिल का जो टेस्ट है वो कड़वा हो जाएगा। बस यहाँ पर हम इसे अब प्लेट में निकाल लेते हैं। इसे हम रख देंगे और वापस से हम उसी कढ़ाई में ऐड करेंगे एक टेबलस्पून घी। घी से लड्डू में बहुत ही अच्छी शाइनिंग आएगी और गुड़ भी अच्छे से मेल्ट हो जाएगी। उसके बाद यहाँ पर हम डालेंगे गुड़। तो गुड़ यहाँ पर हम एक कप भर कर लिए हैं पूरा ऊपर तक। अगर आप बराबर करके ले रहे हैं तो एक cup plus one fourth cup गुड़ डालेंगे। जैसे अगर आप 250 ग्राम तिल ले रहे हैं तो आप 200 से 225 ग्राम गुड़ ले सकते हैं। इतने में परफेक्ट मीठी हो जाती है। उसके बाद एक चम्मच आपको इसमें पानी डालना है ताकि गुड़ अच्छे से पिघल जाए। गुड़ को हमें धीमी आंच पे ही पिघलाना है क्योंकि हम यहाँ पर पानी का कम इस्तेमाल किए तो गुड़ अच्छे से पिघले, इसके लिए आपको धीमी आंच पे इसे पिघलाना है। अगर आपको लगे कि गुड़ में कुछ इम्प्योरिटीज़ है तो आप गुड़ को मेल्ट होने के बाद छन्नी में से छान लीजिए और छान कर उसके बाद ही इस्तेमाल कीजिए, नहीं तो आपके लड्डू जो है किरकिरे लगेंगे। तो ये देखिए गुड़ हमारा अच्छे से मेल्ट हो चुका है और यहाँ पर हम ये थाली लेंगे। जब तक हमारी गुड़ पक रही है हम थाली को ग्रीस कर लेते हैं ताकि मिक्सचर को हम इसमें रख सकें। तो यहाँ पर ये थाली को ग्रीस करके हम रख देते हैं साइड में। और यहाँ पर हमारी ये गुड़ की चाशनी भी देख रहे हैं अच्छे से पक रही है। तो हमें til ke laddu के लिए एकदम परफेक्ट चाशनी बनानी है। अगर चाशनी ज़्यादा ओवर कुक हो गई तो भी लड्डू नहीं बनेंगे और अगर चाशनी कम पकी तो भी लड्डू नहीं बनेंगे। तो एकदम परफेक्ट टाइम पे आपको इसमें जो है तिल मिक्स करने हैं। तो वो हम कैसे जानेंगे, तो यहाँ पर बाउल में पानी लेंगे और थोड़ा सा हम ड्रॉप डालेंगे चाशनी का, ये देखिए। और एक मिनट वेट कीजिए, इसको ठंडा होने दीजिए और तब तक उधर चाशनी को भी लगातार चलाते रहिए। और उसके बाद इस तरीके से हम इकट्ठा करके देखेंगे। ये देखिए इसके बॉल्स बन रहे हैं, लेकिन ये बॉल्स अभी सॉफ्ट है, इसमें अभी भी खिंचाव है, देख सकते हैं।
अगर ये बॉल्स बिल्कुल कड़क कांच के जैसा हो जाती है तो आपके लड्डू बिल्कुल हार्ड बनेंगे और जब लड्डू आप खाएंगे तो वो दांतों से टूटेंगे नहीं। तो देखिए गुड़ जब इस तरीके से सॉफ्ट रहे तभी ये बिल्कुल परफेक्ट टाइम है। आपको यहाँ पर ये भुने हुए तिल सारे हम डाल देंगे और इसको हमें फटाफट मिक्स करना है। और हाँ, इस बात का ध्यान रखें, यहाँ पर आपको गैस का फ्लेम बिल्कुल बंद कर देना है। यहाँ पर हम गैस का फ्लेम ऑफ कर दिए हैं और इसे फटाफट अच्छे से मिक्स कर देंगे। और यहीं पर हम फ्लेवर के लिए इलायची का पाउडर डाल देंगे। आप चाहे तो गुड़ के चाशनी में भी डाल सकते हैं या फिर ये ऑप्शनल है, अगर आपके पास हो तो डालें, नहीं तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। और फटाफट इसे मिक्स करने के बाद जो हमने घी से थाली को ग्रीस किया था उसी थाली में इस मिक्सचर को ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो इस तरीके से हमें सारे अच्छे से जो है मिश्रण कढ़ाई में से निकाल कर प्लेट में निकाल लेना है। और उसके बाद जब ये मिश्रण गर्म रहेगी तभी आपको लड्डू बना लेने हैं, क्योंकि ठंड का मौसम है तो ये मिश्रण जो है जल्दी ठंडी हो जाएगी। तो हम थोड़े से क्वांटिटी में बना रहे हैं तो ये जल्दी बन जाएगी। अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी में बना रहे हैं तो हम घर में दो तीन मेंबर के हेल्प ले सकते हैं और फटाफट आपको ये लड्डू बना लेने हैं। ये देखिए कितने परफेक्ट एकदम गोल गोल सुंदर ये लड्डू बनकर तैयार होंगे। अगर आपको लगे कि आपका मिक्सचर ठंडा हो गया है, लड्डू नहीं बन रही है, तो आपको घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप मिश्रण को वापस से उसी कढ़ाई में डालिए और बिल्कुल धीमी आंच पे गर्म कीजिए तो मिश्रण वापस से सॉफ्ट हो जाएगी और इजीली आप लड्डू बना पाएंगे। तो ये देखिए इसी प्रकार से हमने यहाँ पर सारे मिश्रण से लड्डू बनाकर तैयार कर लिए और देख सकते हैं कितने परफेक्ट एकदम सुंदर सुंदर ये गोल गोल लड्डू हमारे बनकर तैयार हुए हैं। इसी प्रकार से हमने सारे बनाकर तैयार कर लिए हैं, देख सकते हैं। और इतने मिश्रण से हमारे जो है बाईस पीस लड्डू बनकर तैयार हुए हैं और देख सकते हैं कोई भी लड्डू चपटे नहीं बने हैं, एकदम सुंदर सुंदर गोल गोल लड्डू बनकर तैयार होंगे। परफेक्ट माप के साथ अगर आप बनाएंगे तो आपके भी इतने ही अच्छे लड्डू बनकर तैयार होंगे। इन लड्डुओं को आप एयर टाइट डब्बे में स्टोर करके आराम से तीन से चार महीने तक खा सकते हैं, बिल्कुल भी खराब नहीं होती है। तो मकर संक्रांति का त्यौहार आने वाला है फ्रेंड्स, आप भी इस तिल और गुड़ के लड्डू को ज़रूर ट्राई कीजिए। और उम्मीद करती हूँ कि आज की हमारी यह वीडियो आपको पसंद आई होगी। और अगर आज की हमारी यह वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे मेरी आने वाली नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। अगर मेरी यही वीडियो को आप फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को फॉलो करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फिर से एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care, thanks for watching.